गुड मॉर्निंग अल उफ यू इन दिस पार्ट ऑफ स्ट्रक्चर एंड बॉंडिंग विल डिस्कुस अबाउट दा फॉर्मेशन ऑफ सम् मोलेक्यूल्स विचेव दा वेलेंड फॉर्टीन वेलेंज इलेक्ट्रों इन देर वेलेंज शेल उसिंग दा लिनेट थियूरी तो उनको भी एक्स्पेइन करने से पहले हम एक ब्रीफ इंट्रोड़क्शन दुबारा से ले लें कि वट इस ओल अबाउट दा लिनेट थियूरी तो जो लिनेट थियूरी इस गिवन बाइस साइंटिस्ट कॉल दा जीम लिनेट इस ओल्सो कॉल्ड ऐस दा लिनेट थियूरी फर्दर जो यह लिनेट था इसने जो भी आपके मोलिक्यूल है जब उसका फॉर्मिशन को एक्स्पेइन करने से पहले उसने कुछ पहले जो साइंटिस जिन्होंने कुछ अपना कंट्रिबुशन दिया था इस फिल्ड के अंद तो आपके जो जे-म लेनिट है इसने लेंगमेओर की लेविस लेंगमेओर की उस बात का समर्थन किया उस बात को फैवर किया कि कोई भी जो मोलिक्यूल जब बनता है तो उस बनने के दोरान जो सेंट्रल एटम के चारतर उफ जो बॉंड पेर और जो लॉन पेर इलेक्रोंज होते हैं फॉप ने आपको कुछ ऐसे अरेंज कर लेते हैं ताकि हमके बीच रिपल्शन कम से कम हो तो उसने इस बात का भी फैवर किया कि हाँ रिपल्शन कम से कम होनी चीए लेकिन अब इन दोनों बातों का ध्यान कैसे रखा जाए तो कैसे करें उस अरेंजमेंट इस ताइप से देखना हैं कि वैस्पर ने जो कहा कि यहा घर करवाइ जाए इस बात का भी ध्यान रखना है इनी दो बातों को पूरा करने के लिए लिनेट ने डू फैर्टर्स ते anyways for इफट आदर वनीजा चार्ज कोर्रेशन इफेक्ट स्पिन को जो कोर्रेशन इफट है उसके अंदर इसने जो अबके पॉली एक्सक्लीजन प्रिंसीपल है उस बात का भी फैवर किया कि जैसे poly exhibition principle ने कहा था कि in an orbital there can be a maximum of two electrons of opposite spin तो ऐसे इसने कहा कि जब कभी भी दो electronic दूसरे के नजदीक आएंगे तो उनकी spin opposite होनी चाहिए ताकि उनके बिच repulsion कम से कम हो, charge correlation effect ये कहता है कि जो भी electrons हैं जो क्योंकि हम यहां पर जो electrons की बात करेंगे, central item के चार तरफ जो arrangement हमें दिखानी है, वो आपके electrons ही होंगे तो electron के बीच तो repulsion होनी ही होनी है, लेकिन अब वो repulsion को minimize कैसे किया जाए ताकि repulsion उनके बीच कम से कम हो, तो इनी दो बातों को ध्यान में रखते हुए कि दो electron नजदीक आएं तो opposite spin के हो, और electron के बीच repulsion तो होगी ही, क्योंकि electron के बीच ऊपर तो negative charge ही है तो अब उनके बीच repulsion को कम कैसे किया जाए, तो उसके लिए क्या किया, जो linear था, इसने ऐसा कहा कि इस बात को ध्यान में रखने के लिए, ताकि electrons maximum एक दूसरे से far apart भी रहें, एक दूसरे से दूर भी रहें और उनको नजदीक लाना पड़े तो सिर्फ उनी electron को नजदीक लाएं, जिनकी spin opposite हो, ताकि repulsion कम से कम हो इन बातों को ध्यान में रखते हुए, उसने ये सोचा कि जो central atom है, उसके चार तरफ 8 electrons अगर है, तो उनकी arrangement कैसे करें तो इस बात को ध्यान में रखते हुए, linear ने क्या किया, उसने 8 electrons को दो हिस्सों में divide कर दिया, in the form of the quadrate he divides all the 4 electrons in the 2 set, one spin set, other spin set, one spin set को tetrahydra की form में उसने आरेंज किया, वही से लिए क्योंकि जो tetrahydra होता है, tetrahydra की अंदर क्या होता है, four corners, central atom के चार तरफ कितने होते हैं, बहुते हैं, बहुते हैं, बहुते हो, तो coordination number को 4 रखने के लिए coordination number को 4 रखने के लिए ताकि stability ज़्यादा से ज़्यादा हो वो सिर्फ तभी possible हो सकती है जब electron-lectron के बीच repulsion भी कम करने जो tetrahedal structure हो क्योंकि tetrahedal structure के अंदर ही जो distance होता है जो angle होता है वो 109 degree or 28 minutes का होता है तो इसी लिए जो linear था इस ने propose किया कि जो 8 electrons है उनको हम 2 set में divide कर देंगे एक set 1 quadrate बन जाएगा second set second quadrate बन जाएगा ताकि एक set के अंदर जो 4 electron हो उनके बीच maximum distance हो यही कहा गया था कि maximum distance रखना है electrons के बीच और उसके बाद जो 2 quadrate बनेंगे quadrate 1 उसका spin वान लिजे अपर डिरेक्शन में दिखाते हैं हाँ फिर ऑपर डिरेक्शन में second का downward direction में फिर उनको हम interpenetrate करेंगे तो मिन्स इसने क्या कहा he proposed that to get to acquire a stable structure arrange all the 8 electron in the 2 set so that the electrons maintains the maximum distance among themselves उनके वीचे maximum distance हो जाए और उसके बाद जो 2 quadrate होंगे उसमें क्या होगा these 2 quadrate having the 4 electron each so each set have the electrons of the opposite spin उनके spin opposite होनी चाहिए और उसके बाद हम क्या कहेंगे इसलिए तो इस theory को कहते है double quadrate theory क्योंकि इसके अंदर हमने 2 quadrate बना लिए 1 quadrate एक spin set का 2nd quadrate अपारे 2nd set का बन गया उसके बाद हम क्या करेंगे जो 2 हमारे quadrate बन गये उनको हम interpenetrate करेंगे आपस में dispose करेंगे तो जो आपके 2 quadrate बन गये उनको हम क्या करेंगे interpenetrate यह हम आपको पहले ही बता चुके हैं कि जो quadrate है उसकी जो structure है वो tetra heddle थी ताकि distance maximum रहे electrons के बीच और जब आपस में एक दूसरे को penetrate करेंगे जैसे आप diagram के अंदर देख पा रहे यह हमारा एक hetra hedra है जिसमें हमने red dots से दिखा रखें electrons को और जब यह जो electrons है यह spin के है ऐसे ही दूसरे spin के electron आए दूसरा quadrate आया तो उनके बीच में क्या हो गई अब distance सबसे ज़्यादा है यहाँ पे और जब एक दूसरे को approach करते नजदिक आते हैं तो आप देखे red dot और black dot को देखते हैं that is the one pair one close pair there is the another close pair यह third close pair और यह आपका बन गया four close pair और यह opposite spin के ही electron है ताकि इनके बीच repulsion क्या रहे repulsion हो कम से कम क्योंकि same spin के electron होगे उनके बीच repulsion ज़्यादा होगी opposite spin के electron होगे तो repulsion क्या होगी कम से कम इसलिए इस theory को electron repulsion theory भी कहा जाता है तो यह arrangement हमने की है कि अगर हमारे पास 8 electron system हो सबसे simple system हमारा यही है 8 electron system 8 electron system को easily 2 set में divide कर देते हैं 2 आपके tetrahydra बन जाते हैं 2 quadrate बन जाते हैं 2 quadrate यूज किये गए इसलिए तो इसको double quadrate theory भी कहते हैं और 2 quadrate इसलिए बनाए गए ताकि हमारी जो main theme था ताकि electron के बीच repulsion कम से कम हो हम उस चीज को acquire कर सके हम उस चीज तक पहुंच सके तो ये थी linear theory की brief introduction के GM linear theory ने इस theory को दिया so called the linear theory दो effect को use किया गया spin correlation, charge correlation, effect दोनों और किसलिए वो इसलिए किया गया ताकि electron के बीच distance जादा हो, repulsion कम हो इन दो बातों को ध्यान में रखते हुए जब electron एक दूसरे के नज़्दिक आए तो opposite spin के आए फिर भी दूर कैसे रखें तो दो quadrate बना दिये गए एक quadrate के अंदर four electron वो भी tetrahedra की form में ताकि maximum distance तभी रह सकता है जब वो tetrahedal form के अंदर हो tetrahedal structure की form के अंदर हो ताकि bond angle 109 degree 28 minute का हो जाए 109.5 degree का हो जाए तो इसलिए इसको कहा गया double quadrate theory और जब दो आपके quadrate एक दूसरे के अंदर interpenetrate करते हैं approach करते हैं dispose करते हैं एक दूसरे के उपर हम उनको रख देते हैं तो उस वक्त जो electron एक दूसरे के नज़दिक आते हैं वो electron opposite spin के ही होते हैं करेंगे जिनके अंदर 12 electrons होते हैं उनकी valence shell के अंदर तो दो example है हमारे पास एक C2H4 है एक O2 है तो सबसे पहले हम C2H4 को लेंगे C2H4 इसके अंदर आपको दो ही टाइप के एटम दिख रहे हैं वन इस दा कारबन अदर रोन इस दा हाइडोजन अगर हम इन दोनों की electronic congestion लिखें carbon और hydrogen की तो carbon की congestion क्या है 1s22s22p2 carbon की आप valence shell के अंदर देखें total जो electrons है there are 4 valence electron in their valence shell 4 electrons carbon 2 है तो total valence electrons कितने हो जाएंगे 1 carbon के अंदर 2 valence electron थे 2 carbon के अंदर हो गए 8 electrons हो गए similarly hydrogen की congestion हम देखेंगे तो 1s1 और इसके पास valence shell में कितने electron है hydrogen यहाँ पे C2H4 में 4 है तो क्या हो जाएगा यहाँ पे बोलो 1 था hydrogen है 4 तो is equal to 4 electrons हो गए total electrons कितने हो गए valence shell के अंदर total हो गए 8 plus 4 is equal to 12 open form में भी हम इनकी configuration को लिखेंगे देख लेते हैं carbon को हमने शोग किया 2s2p में 1 एक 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 है hydrogen में 1 electron है तो valence electron total कितने हो गए हमारे 12 8 electrons बोलो कहां से आए carbon की वज़े से 4 electrons कहां से आए hydrogen की वज़े से 4 hydrogen है total valence electron कितने हो गए 12 अब इन 12 valence electrons को हम क्या करेंगे इनको divide करेंगे in the 2 spin set 6 electrons in 1 spin set and the 6 electron in second spin set other spin set तो अब एक tetra hydra से काम चलेगा नहीं क्योंकि एक tetra hydra अगर हम लेते हैं तो उसमें 4 ही corner होते हैं मतलब 4 electron की वज़े से ही एक tetra है, एक spin set बन सकता है लेकिन हमें यहाँ पे जो एक spin set बनाना है वो 6 electron की वज़े से बनाना है तो 6 electron की वज़े से 1 आपको spin set बनाना हो तो क्या करें, हमें यूज़ करना पड़ेगा pair of tetra hydra, लेकिन pair of tetra hydra को आपस में combine कैसे करें इस तरह से combine करना है कि total electrons हमारे पास 6 ही रहने चाहिए अपने spin set के अदर, तो वो possibility को कैसे है the 6 electrons of one spin set are arranged in the form of pair of tetra hydra by sharing क्या share करें corner करें, edge करें, face करें, क्या करें उस चीज़ को करें आप share यहाँ पे ताकि हमारा जो spin system है वो six electron का ही बने तो अगर हम edge share करते हैं, यह सिर्फ अभी possible आप देख सकते हैं, देखो यह एक tetra hydra है, जिसके अंदर one spin set है आप देखें, इसके four corner, four electrons दिख गए लेकिन अब अगर हम, यह जो दो point है आपके, देखो यह upper point और यह lower point, यह जो line है जिसे edge कहते हैं, अगर हम इसको common कर दे देखो, दूसरा set आ गया अगर हम इनको देखो, one set second set देखो, पसमें हमने share कर दिया edge को, तो इस वज़े से अब हमारा बन गया, six electron system, क्या बन गया, क्योंकि edge common हो गई, edge को पर रखे हो, electrons common है वहाँ पर, तो total electrons बोलो, कितने हो गई इसके अंदर, six देखो, दो electrons यह इधर दिख रहे है, one, two, left side में, two, right side में four, five, और six, two electron common है, तो इस तरह से यह six electron का one spin set बन गया, इसी टाइब से हम क्या करेंगे, जो हमारा second spin set बनेगा, six electron of other spin set are arranged in the form of pair of tetrahedra, similarly, बिल्कुल इसी तरीके से, by sharing edge between them, with the same orientation like that of the first spin set देखो, एक tetrahedra हमने दिखाया, यह second है, अब एक दूसरे के पास इसको लाते हैं, देखो, one के पास second है, edge हमने common कर दी share कर दी, तो जिसके वज़ेसे यह six electron की वज़ेसे दूसरा spin set बन गया, अब उसके बाद हम क्या करते हैं, यह जो दो spin set आपके बन गए है, six electron का one spin set, और second, और six electron का देखो, यह other spin set यह दो spin set बन गया, अब इनको आपस में superimpose करेंगे, एक के उपर दूसरे को रख देंगे, उसे superimpose करना कहते हैं, उसे interpenetrate करना कहते हैं now the superimpose, the two set one of the other और देखो, यह एक दूसरे के उपर जो हमने रखा तो देखो, क्या हुआ, dotted line से other spin set दिख रहा है, आपकी जो dark line से उसे दूसरा spin set दिख रहा है और बीच में देखो, हमने कार्बन दिखाया ज्यान से देखे, मैं दूबारा लिख देता हूं, red pen से, यह कार्बन, देखो, हमने यहाँ पर कार्बन रख दिया, दो कार्बन के बीच में देखो, यह उपर देखे, यहाँ पर यह एक close pair बन गया, देखो, यह second close pair बन गया, तो दो कार्बन एटम के बीच में जो दो close pair तो ऐसे बने हैं, जिनकी वज़ेसे बनेगा, कोवलेंट bond, क्या बन जाएगा, कोवलेंट bond, और हर कार्बन के उपर जो दो अलग से close pair और बन गया, देखो, यह उपोजिट स्पिन के एलेक्टोन है, देखो, एक डॉट से दिखाया, डार्क ब्लेक कलर की डॉट से, एक सिंपल डॉट हमने दिखाई, तो यह दो close pair, एक hydrogen को hold करने के लिए, another close pair, दूसरे hydrogen को तो two close pair is formed in between the two carbon atom, which result in the formation of two covalent bond, while the other two electrons pair on each of the carbon atom are used for holding the H atom and finally we got the structure of the C2H4, इस टाइब से हम C2H4 के formation को explain कर पाए by using the linear theory, तो आपने क्या देखा के C2H4, it is a 12 electron system, और 12 electron system के अंदर दो spin set बनाने पड़े, दो इसो में डिवाइड करके 6 electron और 6 electron का, और वो सिर्फ अभी possible था अगर हम edge को common कर लेते हैं, तो ये था C2H4 molecule का formation using the linear theory, next हम देखते हैं, formation of O2 molecule using the linear theory, O2 के अंदर 2 oxygen हैं यहाँ पर, first oxygen की अगर आप electronic condition लिखें तो क्या बनेगी, 1s22s22b4, valential में आप electrons count करें, total जो electrons हैं यहाँ पर बोलो कितने हैं, 6, और 2 हैं oxygen यहाँ पर, तो 6 multiplied by 2 is equal to कितना हो जाएगा, यहाँ पर, 12 electron system, valential के अंदर 12 electrons हो गए, तो अभी आपने बढ़ा था C2H4, वो भी 12 electron system था, O2 molecule is also 12 electron system, open form a congregation लिखते हैं, यह 2s के अंदर 2 electron, 2b के अंदर 400 rule को follow करते हैं, valence electrons O2 के अंदर 12 हो गए, अब 12 तो हो गए, लेकिन जो oxygen है, यह बड़ा important molecule है, इसी को, तो main base हमने बनाया था, linear theory को जब हम explain कर रहे थे, advantage जब हम देख रहे थे, कि जिसके अंदर हमने क्या देखा था, कि जो oxygen molecule है, यह आपके, दोनों state के अंदर हमें इसकी explanation देनी है, कि it is paramagnetic in the ground state and it is the diamagnetic in the excited state, लेकिन जो previous जितनी भी theories थी, आपकी levy slang में और theory थी, उसने यह कहा कि यह मोली क्यों तो diamagnetic है, वो सिर्फ diamagnetic nature को explain कर पाया था, MO theory को देखा, तो वो तो सिर्फ इसके paramagnetic nature को explain कर पाया था, तो means दोनों के दोनों nature को कोई भी theory explain नहीं कर पायी थी, उनी दोनों nature को explain करने के लिए, जो linear ने अपनी यह theory दी थी और उसी base के उपर के different quadrat, quadrat को यह use करेंगे और फिर उस चीज को explain करता है linear, तो जो oxygen वो three state max exist करता है, first one is the ground state, it is a paramagnetic state, यह paramagnetic state होती है, इसके अंदर oxygen, oxygen के बीच की जो bond length है 1.207 angstron होती है, excited state होंगी next, excited state होंगी, first और second, दोनों की दोनों ही diamagnetic होंगी, दोनों ही ज़्यादा energetic होंगी, ज़्यादा energy की होंगी, कम stable रहेंगी, तो bond length उनके अंदर बड़ी होगी, first excited state के अंदर जो energy है, ground state के comparison में 23 किलो कैलोरी ज़्यादा होती है, और bond length भी देखो थोड़ी इंक्रीज होगी, 1.216 angstron, similarly जो second excited state होती हो, oxygen के अंदर वो भी diamagnetic है, और उसकी energy भी ground state के comparison में 38 किलो कैलोरी हायर होती है, देंदा ground state, और bond length भी देखो थोड़ी और increase हो गई, 1.227 angstron, तो इस टेप से ये तीनों की तीनों state को अब हम explain करेंगे step by step लेकिन, उससे पहले फिर से देख लें कि ये जो तीन state हम इनको explain करें उससे पहले जो पहले जो scientist आया थे जैसे Levis उसने क्या कहा था, उसने ये तो ground state के अंदर paramagnetic nature होता है, तो ये जो Levis है, ये इसकी ground state को explain नहीं कर पाया, क्योंकि इसने सिर्फ pairing के उपर ही जोर दिया, emphasis दिया है, तो ये सिर्फ diamagnetic nature को ही explain करता है, next जो valence bond theory है, उसने भी क्या किया था, कि वो जो oxygen है, उसने सिर्फ resonance को help किया था, resonance को ही use किया था, कि resonance, एक molecule को एक से ज्यादा structure की form में आप represent करें, उसकी सारी properties को explain करने के लिए, तो ये भी इसके paramagnetic nature को ये explain नहीं कर पाया था, MO theory जो आई, उसने paramagnetic nature को explain किया था, लेकिन ये diamagnetic nature को explain नहीं कर पाया था, जो की excited state के अंदर आपकी O2 की diamagnetic state होती है, इन सारी चीजों को explain हम step by step करते हैं, और ये जो beauty है इस theory की, linear theory की, it is the beauty of the electron repulsion theory और the double quadrant theory और the linear theory के it can explain both the paramagnetic and the diamagnetic property of the O2 molecule, तो सबसे पहले हम ground state को देखते हैं, तो ground state के अंदर आप ध्यान रखें, हमें explain करना है, इसका paramagnetic nature, अगर हम जैसे पहले हमने एक molecule study किया था, भी आपको समझाया था, C2H4, अगर हम उसके basis के उपर, 12 electron system था वो भी, उसी basis के उपर अगर हम दो spin set बना दे, 6 electron, 6 electron को तो paramagnetic nature हो ही नहीं पाएगा, क्योंके सारे के सारे close pair बन जाएंगे, तो फिर क्या करें, फिर उसके बारे में सो चलिए निटने और देखो किस तरह से explanation दी, लेकिन सबसे पहले simple बाते वही के electronic congregation लिखी हमने oxygen की, 1s2, 2s2, 2p4, उसी type से valence shell के अंदर आपने देखा, total electron तो देखो वही 6 हैं, दो है, oxygen तो 6-2 जा 12, open form में लिखते थे हैं, 2s के अंदर 2 electron, 2p के अंदर 4 है, 1, 2, 3 and then 4, हंड्स rule को यूज करते हैं, total valence electron आपके कितने हो जाएंगे, 12, एक oxygen के अंदर 6 valence electron, second में भी 6, 6 plus 6, 12 valence electrons, और यह क्योंके ground state paramagnetic हैं, हम जानते हैं, तो क्या करें, 12 electrons को अब हमें divide करना पड़ेगा, not in equal way, but in two unequal ways, means one set of five electron, other set of seven electron, तो एक तो spin set हमें five electrons का बनाना है, दूसरा seven electrons का बनाना है, तो five electrons का एक set कैसे बनता है, देखो four electron का एक set बनता तो simple tetrahydra हो जाता है, लेकिन अब एक tetrahydra से काम नहीं चलेगा, electron फिर भी five रखने, तो क्या करें, we have the requirement of a pair of tetrahydra, हमें pair of tetrahydra लेना पड़ेगा, pair of quadrate हमें लेना पड़ेगा, तो जो pair of tetrahydra लेंगे, उनको आपस में जब combine करें, तो किस तरह से, इस तरह से combine करें कि five electron का set बने, आपका उसके लिए क्या common हो, आपका common corner हो, edge हो, या face हो, तो आप देखें, तो five electron of one spin set are arranged in the form of pair of tetrahydra by sharing a face between them, देखो यह हमने एक tetrahydra लिया, उसके बीच में पहले भी हम आपको पढ़ा चुके हैं, इसके अंदर आपने देखा था, कि आपके face को ही share करना पढ़ता है, तभी ये five electron system बनता है, तो five electron का one spin set बनता है, तो five electron का ये one spin set बन गया by sharing the face, अब दूसरा में बनाना है seven electrons का, तो the seven electron set जो आगे अभी हम पढ़ेंगे इसके बाद, 14 electron system जो हमारा आएगा, उसके अंदर आप देखेंगे 14 electron में दो spin set seven seven electron का यी बनने हैं, तो वो अभी हम यहाँ पर भी देख लेते हैं, तो seven electron का जो set बनेगा, वो कैसे बने, by using the pair of tetrahedra by sharing the corner between them, देखो, ये one tetrahedra, दूसरा tetrahedra है, बीच में देखो, ये corner हमारा क्या कर लिया, हमने common कर दिया, क्योंकि एक tetrahedra के अंदर देखो four electron थे, दूसरे tetrahedra के अंदर four electron थे, one को common करते ही total seven हो जाते, क्योंकि one तो common हो गया, तो seven electron की वजह से, जो one spin set बना, वो कैसे बना, तो pair of tetrahedra, ये corner between them, और जो five electron का one spin set बना, वो कैसे बना, by sharing the face between them, तो pair of tetrahedra को ही use करना पड़ा, five electron का spin set बनाने के लिए, ऐसे pair of tetrahedra को ही use करना पड़ा, seven electron का other spin set बनाने के लिए, अब हम क्या गरते हैं next step में, आप superimpose करते हैं, इनको दो spin set को, now superimpose these two set one above the other, देखो ये आपका one spin set है, इसके पर देखो ये second spin set हमने रखा, ध्यान से देखें, ये one spin set है, second spin set को इसकी उपर रखा, और हम explain क्या करना है, हमें explain करना, paramagnetic nature, और आप खुद समझ पाएंगे कि ये ये सामने क्यों किया था, देखो ये other spin set रखा, अब देखो, बड़े ध्यान से देखना, एक side में देखो एक oxygen है, ध्यान से देखें, आप इधर, वन, टू, थ्री, देखो, ये हमने एक oxygen, देखो, red pen से आप देखें, ये oxygen है, ये second oxygen, देखो, हमने इधर लिखें, ठीक हो गया, अब दो oxygen के बीच में electron देखें, total कितने हैं, घ्यान से देखें, electron कितने हैं यहाँ पर, total electrons को आप count करें, यहाँ पर, one, two, three, four, दिख रहें न, four तो half arrow, देखो, one, ये two, और three, पर एक, ये red arrow half, देखो, downward direction के अंदर, देखो, three black में दिखा रखें, upward direction के अंदर spin है, और एक कहाँ पर, downward direction के अंदर spin है, तो जिसकी वज़े से क्या होगा, कि आपके unpaid electrons यहाँ पर रहे जाएंगे, जो पेर बनेगा, एक half arrow, एक red arrow, उनको लेके तो one bond बन गया, एक-एक electron उपर नीचे, जो हमने black color से बचकिया, दीजार दीजार दीए, unpaid electron, जो paramagnetic nature को क्या करेंगे, explain करते हैं, तो देखो, four electrons are present in the bond region, means in between the two oxygen atoms, the three electrons are of one spin set, देखो, जो black color से हमने दिखा रखें, and one electron of other spin set, जो red color से हमने दिखा रखें, half arrow in the downward direction, so no closed pair is formed in the ground state of the oxygen, बहलो, explain, आप इस diagram में देख सकते हैं, देखो, unpaid electron आपको दिख रहे हैं, हमें unpaid electron ही show करने थे, ताकि हम इसके paramagnetic nature को explain कर पाएं, तो इस तरह से हमने जो oxygen की ground state है, linear theory के basis के पर explain किया, कि why the oxygen is paramagnetic in nature, तो unpaid electron को हमने show किया है, नेक्स्ट अब हम देखते हैं, oxygen का first excited state के अंदर, first excited state के अंदर जब हम देखते हैं, तो देखो हमने oxygen की वही connection लिखी, 1s2, 2s2, 2b4, valence shell के अंदर इसको open form में दिखाएंगे, 2s2, 2 electron है, 2p के अंदर 4 electron, by using the harness rule, हमने इनको fill up किया है, total electron, उसे tap से 12 होंगे, क्योंकि और टू ही है, पहले हम आपको समझा चुके है, अब दो spin set बनेगे यहां पे, त्योंकि आप हमें तो देखो, 6 electron का spin set बना, 6 का कैसे बनता है, क्या share करें, अभी हमने पढ़ा था, उसके अंदर हमें share क्या करने पड़ती है, 6 electrons और 1 spin set are arranged in the form of pair of tetrahydra, by sharing edge between them, क्योंकि अब की बार हमें diamagnetic nature का explain करना था, इसलिए जो total 12 electrons थे, उनको 2 equal spin set के अंदर डिवाइड किया, 6 electron का one spin set, 6 electron का other spin set, तो यह one spin set है, इसके उपर हमने दूसरा spin set, दूसरा tetrahydra रख दिया, टोटल एक spin set बन गया, तो एक spin set बनाने के लिए pair of tetrahydra को, दोखो यूज किया फिर दिखाते हैं, देखो यह one tetrahydra है, यह second tetrahydra है, बोलो common हमने क्या किया है, बोलो edge, देखो edge हमने common कर दी, तो one spin set बन गया, similarly, the six electrons of other spin set are arranged in the form of pair of tetrahydra by sharing an edge between them, with different orientation, क्यों कह रहे हैं, different orientation इसलिए, कि देखो ध्यान से, कि यह हमने एक tetrahydra लिया, इसके अंदर देखो हमने क्या किया है, जो यह corner था, देखो, यह end point था, देखो, उदर हम टिक कर रहे हैं, देखो, यह end point था, इसको हमने अंदर की तरफ यहां पे शो किया, representation का difference है, तो यह with different orientation का, हमने यह, आपका tetrahydra लिया, अब एक और लेंगे, देखो, और इनके बीच, common क्या रही उसी type से बो, edge, क्या common रही यहां पे, edge, तो यह second spin set बन गया, with different orientation, अब उसके बाद हम क्या करते हैं, superimpose करते हैं, now superimpose these two spin set, one of the other, एको हमन line से जो दिख रहा है, दूसरा dotted line से जो दिख रहा है, इसमें blue color से आपको oxygen देखो दिख रहे हैं बीच में, वो जो लिख रहा क्या वो oxygen है, इनके बीच में देखो, अब आपको दिख क्या रहा है, यहां पे देखो, क्या दिख रहा है, ध्यान से देखना, हमने ऐसा show किया ह यहाँ पे कि जो दो oxygen है उनके बीच में जो हमने electron pair दिखाए है वो किस form के अंदर दिखाए है कैसे दो bond की formation को देखो हम explain करेंगे देखो two close pair is formed between the two oxygen atom the oxygen atom के बीच में बोलो क्या बन गए दो close pair बन गए है जो दो close pair बने वो हमने कैसे explain कि यह बनने अब बड़े ध्यान से देखें देखो यह तो one close pair है देखो यह एक equivalent bond बन जाएगा क्या बन जाएगा बोलो यह equivalent bond बन जाएगा clear हो गया उसके बाद दूसरा कैसे explain करें देखो ध्यान से यह हमने oxygen atom लिए oxygen atom के बीच में एक close pair बन गया फिर दूसरा close pair बन गया यह जो opposite orientation लिया है किसलिए किया थाकि इनके बीच का distance आपका बढ़ जाए देखो कैसे बढ़ गया बोलो distance यह जो एक oxygen यह की electron है dot से और यह electron अगर हम same orientation का रखते हैं तो यह जो दो dot है दो electron है एक दूसरे के नजदीक होते इनके बीच का distance थोड़ा increase हो जाए यही तो linear theory की beauty है कि वो एक्स्पेंड कर पाती है कि उसके दो electron हो के बीच के distance को कैसे हम increase कर सकते है तो हमने different orientation ले लिया दूसरे spin set के अंदर तो इसलिए उनके बीच का distance आपका क्या हो गया बोलो थोड़ा increase तो यह diamagnetic nature का explain करते है क्योंकि सारे के सारे electrons यहाँ पे close bear की form के अंदर है लेकिन यह जो first excited state है और जो second excited state बनाएंगे उसके अंदर difference सिर्फ इतना ही होगा अभी हम आपको बताते हैं कि जो अपके दोनों के दोनों spin set अप लेंगे second excited state में दोनों का orientation हम सेम रखेंगे और वहां पे opposite spin के electron आएंगे लेकिन थोड़े एक दूसरे के नजदीक रहेंगे यहां पे opposite spin के एक दूसरे से क्या हो गया है दूर क्योंकि हमने different orientation ले लिया है लेकिन इसी बात को आपके corner के उपर हमने 8 अपके total कितने एक्ट्रों रख दिये हाप एक क्या करना पड़ेगा अभी तो मने टॉटल एट डॉट्स दिखा रखी है लेकिन हमें तो सिक्सी रखनी है ट्वैल एक्ट्रों सिस्टम बनाना है तो ट्वैल एक्ट्रों सिस्टम कैसे बने देखो यह one two three and four देखो एक face है यह four तो एक side में रह जाएंगे बिल्कु ठीक है four हो जाएंगे ऐसे दूसरे के अंदर four यह four यह हम क्या कर लेंगे बहलो यह हम share कर देंगे इस face को इस face को हम क्या कर देंगे share दूसरे आपके cube के साथ अब देखो हम second cube लेके आते हैं यहाँ पर जो एक पहले आया था उसके four जो corner थे वो तो common है ही नहीं four electron ही था ऐसे यहाँ पर one two three and four four और four कितने होगे बहलो eight और एक जो face common हो गया है उस common face के पर देखो four electron है one two three and four होगे ना four electrons तो four electron तो देखो common हो गए four ऐसे हैं जो common है नहीं तो total होगे 12 electron system तो 12 electron system यहाँ पर कैसे बनाया था by वो लो कैसे by taking the two cubes and sharing the face between them तो यह alternate way है जिसमें हम explain कर सकते हैं लेकिन main point हमारा वही रहेगा क्वाटरेट हमें यूज करने क्या यूज करने हमें हमें वह लो क्वाटरेट तो उसी तरीके से मैं explain कर पाएंगे तो यह थी हमारी first excited state of the oxygen molecule अब second excited state लेते हैं इदा second excited state the configuration will remain same one is to two is to be four open shell के अंदर वही रहेंगी like that of the first excited state आपके देखो six electron of one spin set are arranged in the form of the pair of tetrahedra by sharing the edge between them यह भी बिल्कुल ठीक है यहां तक यह सेम रही first excited state जैसी लेकिन अब जो आपका second spin set बनेगा six electron का the six electron of the other spin set are arranged in the form of pair of tetrahedra by sharing the edge between them with the same orientation यह आपको धिया रखना है देखो यह one देखो same orientation रखा आपने यह भी same orientation तो other spin set आपका यहां पर बन गया अब superimpose कर देंगे हम इन दो spin set को अब उससे क्या हुआ देखो जब हमने तो यह जो electron थे opposite spin के देखो अभी एक तूसरे के देखो यहां पर यह नजदीक रहे गए लेकिन यह नजदीक नहीं थे first excited state के अंदर इन दोनों के बिच distance थोड़ा ज़्यादा था repulsion थोड़ी कम थी जिसके वज़े से first excited state थोड़ी ज़्यादा stable थी as compared to the second excited state that is the region और यह नजदीक क्यों रहे और हमें कैसे explain करना था second क्योंकि इसके energy हमें ज़्यादा explain करनी थी कि इसके energy थोड़ी ज़्यादा है as compared to the first excited state तो क्या किया गया जो दो spin set लिए उनको orientation same रख दिया energy थोड़ी कम दिखानी थी first excited state में तो second spin set था वहां पर वो आपके different orientation का हमने ले लिया था इन दो electrons को जो मैंने अभी आपके सामने यह circle करके देखो दिखाए है इनके बीच का distance थोड़ा हमने increase कर दिया तो इस टेप से क्या देखा आपने नाओ दा टू क्लोस पर इस फॉंड बिविन दा टू oxygen atom विच रिजल्ट इन दा फॉर्मेश ऑफ दी डवल बॉंड देखो कौन से दो देखो यह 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 वन और यह तू इनकी वजह से तो बोलो क्या बन गया यहां पे डवल बन बन गया टू क्लोस पर इस फॉंड बिविन दा टू oxygen atom विच रिजल्ट इन दा फॉर्मेश ऑफ दा टू कोवलेंट बॉंड वाइल अदर टू एलेक्ट्रों पर और इच अपर एक एक पेर ऐसा बन गया था जिनके बीच में ऑपोजिट स्पिन के बीच भी गैप थोड़ा ज्याद बहुत एस मुसरा स्टेबल हो ती एस अकॉमेश गार चाटीड़ स्टेट अवर यह स्टक्ट्र आपके सामने बन गयी और first excital state में 1.216 angstrom distance तो इस टेप से हम oxygen के formation को explain करते हैं उसके paramagnetic और dimagnetic दोनों nature को explain करते हैं आपके ground state को भी हमने देखा first second exam कैसे भी आ सकता exam में यह आ जाए कि explain the formation of the two molecules तो आप तीनों ही state को explain करेंगे paramagnetic nature को explain करेंगे dimagnetic को भी और specify कर दें सिर्फ first excital state को explain करें या second को करें तो आप accordingly आप उसका जहाव निख देंगे तो नेक्स्ट इसके बाद हम लेते हैं 14 वेलेंस इलेक्ट्रोन सिस्टम को तो F2 हो सकता है S2O2, C2H6A and 2H4 तो different molecules हैं जो 14 इलेक्ट्रोन सिस्टम को रखते हैं जैसे F2 में आपके वेलेंस इलेक्ट्रोन हैं तो 7 तू जा 14 तो हम वन बाई वन इनको explain करते हैं सबसे पहले F2 तो the formation of F2 molecule using the linear theory chlorine है इसमें तो configuration हो गई 1S2, 2S2, 2P5, valent shell में लेक्ट्रोन कितने होगे total 7 देखो एक fluorine में 7 तो 2 fluorine में कितने हो जाएंगे 14, so it is the clearly the 14th electron system, convolution लिखी 2S2 और 2P5, open form के अदर भी आपने देखा total आपके 14 electrons हो गए, valent shell electrons जो है, तो 7 electrons का एक spin set बनेगा जैसे मैंने आपको बताया था, equally हम divide कर देंगे, 7 electrons का one spin set और 7 electrons का other spin set तो 7 electron का spin set बनाने के लिए क्या करें, 4 electron होते तो एक tetrahydra काफी था, लेकिन 7 electron है तो pair of tetrahydra use करना पड़ेगा, लेकिन common क्या करें, कि 4-2 जा अगर 2 tetrahydra को combine करते है, 4-2 जा 8 हो जाएगा, एक हमने कम करना है, तो एक ही चीज़ को common करें, एक point को common करें, वो corner कहलाता है, so the 7 electrons of one spin set are arranged in the form of pair of tetrahydra by sharing a corner between them, देखो, यह हमने corner को common कर दिया, one spin set बन गया आपका, similarly, the 7 electron of the other spin set are arranged in the form of pair of tetrahydra by sharing a corner between them, with the reverse orientation, अब इन दोनों को सुपर इंपोस करेंगे, एक दूसरे के उपर रखेंगे, एक दूसरे के उपर हमने इन को रख दिया, उसके बाद ही हमने फ्लोरीन को दिखा दिया, देखो, फ्लोरीन के बीच में one close pair देखो, यहां पे बन गया, यहां पे one close pair, opposite spin, one close pair, opposite spin, यह हमने opposite orientation क्यों रखा था, ताकि एक close pair के बीच में, इलेक्ट्रोन के बीच में distance बालो, क्या हो गया थोड़ा, ज्यादा stability, थोड़ी increase हो जाती है, ऐसे दूसरे फ्लोरीन के उपर देखेंगे, one close pair, second close pair, they are present in the form of the lone pair, a lone pair की form में है, means one close pair is found between the two F atom, which results in the formation of the one covalent bond, while the other three electron pair on the each of the fluorine atom are remain localized in the form of the lone pair, और इस तरीके से हमने F2 के formation को explain किया, तो इस ए 14 electron system, जितने भी और आपके 14 electron system के example अब आने वाले हैं, सब भी एक ही जैसे होंगे, सिर्फ जो हम ये explain करते हैं, one spin set, other spin set, हमने same orientation का लें, different orientation का लें, वो सिर्फ stability के उपर थोड़ा असर डालता है, कि अगर जैसे हम आपने देखा कि दूसरा जो spin set लिया, with reverse orientation, उससे stability थोड़ी increase होगी, one lone pair जो बना, एक हो ये बीच में दिखाया था, इसमें जो opposite spin के ही है electron तो, येकिनों के बीच का distance थोड़ा increase हो गया, तो stability थोड़ी increase होते हमने दिखाई है, अगर same spin set का ही रखते, same orientation के साथ रखते, तो ये close pair भी थोड़े नजदीक होते, दो opposite spin के electron भी थोड़े नजदीक होते, जिससे repulsion थोड़ी ज़्यादा होती, वो थोड़ी कम stability को, वो explain करता कि इसकी stability थोड़ी कम हो गई है, तो ये था आपके F2 के बारे में, similarly other example, same diagram होंगे, सब कुछ बिल्कुल सेम आप देखते रहें, next the formation of H2O2 molecule using the linear theory, इसके अंदर दो आपके atom एक ह, एक oxygen, तो oxygen की congestion लिखी, 1s222, 2s22, 4, valence shell के अंदर total 6 electron है, तो 2 है oxygen, 6 to 12 हो जाएंगे यहाँ पे, 12 electrons हो गए, similarly hydrogen की congestion, 1s1, इसके अंदर एक electron है, 2 है hydrogen, तो उससे क्या हो जाएगा बोलू, 2 multiplied by 1 is equal to 2, total बन गया 14 electron system, क्या बन गया आपका, 14 electron system congestion लिख देते हैं, उसके बाद balance electron आपने count के 14 electron system, उसी type से 2 set के अंदर divide करें, मैंने अभी आपको बताया था, 7 electron का one spin set, 7 electron का other spin set, फिर उनको arrange करेंगे, 7 electron of one spin set are arranged in the pair of tetrahydra, by sharing a corner between them, one spin set बन गया आपका देको 7 electrons हो गए, 7 electrons of other spin set are arranged in the form of pair of tetrahydra, by sharing a corner between them with the same orientation, और the different orientation, तो यह हमने different orientation का लिया है, यहां पर, कैसा लिया बोलो हमने यह different orientation का, अब हम इनको superimpose कर देंगे एक दूसरे के उपर, उसके बाद आपके जो दो oxygen atom है, उनके बीच में वन तो single bond बनेगा, विकास वन क्लोज़ पर इस प्रेजेंट इन बेविन तो oxygen atom, and the one close pair and the three remaining close pair on each of the oxygen atom, out of these one close pair is used for holding the H atom on both of the oxygen atom, यह close pair hydrogen को होड़ करने के लिए, remaining close pair are present in the form of the lone pair, तो one close pair is found between the two oxygen atom, which results in the formation of one covalent bond, while the other one electron pair on each oxygen atom are used for holding the H atom, and remaining are present in the form of the lone pair, तो इस टेप से यह structure, तो और और के बीच में हमने एक bond बनते वे दिखाया, एक close pair है, और H के साथ एक bond, एक close pair है, close pair है आपका, यहाँ पर यह डोट रह गई थी, तो यह close pair बन गया आपका, और अधर close pair, दो close pair और हैं oxygen के उपर, वो इंदा form of lone pair होंगे, तो इस टेट अबाउट दा H2O2 formation, hydrogen peroxide की formation आपने explain की, with the help of the linear theory, बिल्कुल इसी टाइब से next molecule हम लेते हैं, C2H6 ethane को, इसमें जो दो एटम हैं वो कॉन हैं, तो carbon, congestion 1S2, 2S2, 2P2, total valence electron, देखो 4 हो गए, 2 हैं आपके, तो 2, 4, जा 8 हो गए, hydrogen 6 है, hydrogen congestion 1 है, तो आपके total 6 multiplied by 1, is equal to 6 electron हो गए, total electrons आप देखें, 8 plus 6, 14 electron system है यह दुबारा से, total valence electron आपके 14 ही है, तो सबसे पहले open form के अंदर देखो, congestion लिखी, carbon की, hydrogen की लिखी, फिर total valence electron C2S6 में 14 हो गए, उसी टाप से, 2 spin set बनाएंगे आप, 7 electron का 1 spin set, 7 electron का other spin set, आपको pair of tetrahydra ही लेना पड़ेगा, उसी टाप से, so 7 electrons of 1 spin set are arranged in the pair of, in the form of pair of tetrahydra by sharing corner, हम corner share कर देंगे, तो 7 electron system हमारा बन जाता देखो, similarly, the 7 electrons of other spin set are arranged in the form of pair of tetrahydra by sharing a corner between them with the different orientation, different का रिजिन हमने बता दिया था, to increase the stability of the system, ताकि close pair के बीच में distance थोड़ा इंक्रीज हो जाए, उपोसित spin के जो close pair के बीच में के बीच में थोड़ा इंक्रीज हो जाए, नाव सुपर इंपोस्ट इस तू सेट वन और वो दी अधर देखो मने सुपर इंपोस्ट कर दिया ध्यान से देखे, तो एक कारवन है कारवन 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 के बीच देखो वन क्लोस पेर हैं, फॉर दा फॉरमेशन ओवन कोवलेंट बॉंट, हर एक कारवन क के वाड़न क्लोस पेर हैं, जेखो one क्लोस पेर ऑicesट क्लोस पेर फर होल दिखेंगी वटो उपजर्वाल पर यहां जिन दो ऑपोजि्स ये ज्टोड़ा ज्यादा है तभी तो आनि लिया था, other spin set with the different orientation so the one close pair is found between the two carbon atom which result in the formation of one covalent bond while the other three electron pair on each of the carbon atom are used for holding the H atom और इस टाप से यह आपके ethane की structure को हमने explain किया यह एक इलेक्टोन यहां पे रह गया यह हमने लगा दिया सब्सक्राइब से तो इस टाप से हमने explain कि आप formation और बोलो किसीज का सी टू एक्सिक्स एटीज़ाइन similarly next example हम लेते हैं एंट्टू एच फोर एनस्टू सिंगल बौर्ड एनस्टू हीडर्जीन कहते जैसे आप इस पे दो आपके एटम है कौन-कौन से है नाइट्रोजन एटम क्या रही स्टू ओएचियों स्टू पी है तो टू पी त्री यहां system open form में हम शो कर देते हैं total balance electron n2h4 molecule के अंदर 14 है उससी टाप से जैसे हमने पीछे discuss कि इतने सारे molecule seven electrons का one spin set बनेगा seven electron का other कर दिया similarly the seven electrons of other spin set are arranged in the form of pair of tetrahedra by sharing common between them with a different orientation by same region to acquire the extra stability now superimpose these two spin set one above the other and it clearly reflect a clearly reflect kya kata hai there is a one close pair in between the two nitrogen atom which result in the formation of one covalent bond the remaining three electron pair close pair on the nitrogen atom the two close pair are used for the holding the H atom on both of the nitrogen atom don't okay don't nitrogen atom keeper job but three close pair out of these three close pair two are used for holding the H atom on both of the nitrogen atom that is in the form of lone pair so the one close pair is formed between the two nitrogen atom which result in the formation of one covalent bond while the other two electron pair on each nitrogen atom are used for holding the H atom and the remaining one electron pair is used for act as the lone pair so that's about the structure of the N2H4 hydrogen and I am sure of the one electron so this step is 40 electron system to a party or linear theory key help us a lot of the theory so that's how linear theory system को explain किया with the help of the linear theory. Thank you.